हेलो गाइस, विल्कम बैक तो मैं चैनल, दिस इस फात्मा, वैलंटाइन्स दे आने वाला है, तो मैंने सुचा क्यों ना वैलंटाइन्स से रिलेटिड कोई क्राफ बनाया जाए, तो मैं कुछ कार्ड्स एंड गिफ्ट पैक, बुकी बगरा लेकर आ चुकी हूँ, तो सबसे पहले हम कार्ड बनाएंगे, तो कार्ड बनाने के लिए आपको एक पेपर चाहिए होगा, और उसको 2-2 cm पे बीच में हम उसमें डेंस लगाएंगे, आप साइस जो है वो अपने कॉर्डिंग ले सकते हैं, तो यहां पर मैंने 18 x 15 लिया है, और उसके बीच में मैंने 2-2 cm के डेंस लगाए हैं, और दोनों साइड में वाइट कलर का पेपर इसमें पेस्ट करूंगी, अब जो मैंने 2-2 cm के डेंस लगाए थे, उसमें मैंने यह स्टिप्स रेडी की हैं, इन स्टिप्स को हम कुछ स्टैप से पेस्ट करेंगे, से मैं शोन, और इसके उपर मैं I Love You जाया था, उसके उपर मैं कुछ images लगाऊंगी, यह images मैंने खुद से बनाई हैं, अगर आप लोग चाहें, तो आप इसके जगाए photos यूज़ कर सकते हैं, तो मेरे पास photos नहीं थी, तो मैंने कुछ से sticker ड्रॉ करके पेस्ट कर दिये हैं, और मैं कुछ quotes लिखोंगी, and it's done, त तो अब हम इसका देख लेते हैं, final look, तो इसी के साथ हम बढ़ते हैं, अपने next card के तरफ, तो next card जो है, बहुत ज्यादा easy है, इसको बनाने के लिए मैंने 18 by 12 का एक paper लिया है, and उसमें कुछ steps से cuts लगाए हैं, आप वीडियो में देखी सकते हो, cuts लगाने के बाद ये 3D लुका जाएगा, and बीच में से हम hole करेंगे, hole में हम thread फसाएंगे, same as shown, thread फसाने के बाद इसम paper और attach करेंगे, अब ये मैंने कुछ images बनाई थी, जिसकी वीडियो बहुत जल्द upload करूंगी, मैं इन दोनों उबरे हुए parts में, ये हम image लगाएंगे, बीच में से cut करके, and जो बीच में थ्रेट लगाया था, उसमें मैं एक side arrow लगाऊंगी, and एक side एक cut लगाऊंगी, और इसको हम कुछ step से घुमा के देखें कि तहां अच्छा card बनके ready हो गया है, and बहुत ज्यादा easy है, आपको इसको जरूर से try करिएगा, and वैसे तो मेरे सारे ही, और ये रहा इसका final look, अब बढ़ते हैं अपने next card के तरफ, card 3D है, बट ये third card जो है, ये मुझे बहुत ज्यादा क्यूट लग रहा है, तो इसको बनाने के लिए मैं हमें 20 by 12 का एक paper लेना होगा, and बीच में से cut लगा के, मैंने 8 by 7 का cut लगाया है, तो हमें step से मिल गया है, तो ऐसे हमने 2 बनाए है, and दोनों को side में से 2-2 cm के dents लगाए है, and इसको कुछ step से हमने एक box step का बना लिया है, अब इसके उपर हम black color का एक paper attach करेंगे, and इस paper में थोड़ी से detail सेट करेंगे, तो मैंने इसमें थोड़ी से love hearts बना लिये है, बहुत सारे love hearts बना लिये है, तो हमें एक paper मिल गया है, अब मैंने एक cloud कट किया, 2 cloud shape मैंने कट किये, एक white, एक red, इन दोनों को मैंने कुछ step से paste कर दिया है, and मैंने इसमें my love लिखा है, and इसको मैं एक thread की help से hang कर दूँगी, and इसको और decorate करने के लिए मैंने एक butterfly लगा दिये, तो ये रहा इसका final look, आप देखी सकते हो कितना स्यादा प्यारा लग रहा है, तो इसके लिए रहा है, साथ हम बढ़ते हैं अपने next item के तरफ, तो next जो है, next मैं card नहीं बना रही हूँ, मैं chocolate bouquet बनाने वाली हूँ, तो chocolate bouquet बनाने के लिए हमें कुछ cone, हमें 2 cone बनाने है, तो मैंने एक measurement जो है, आप size जो है, अपने हिसाब से कोई भी ले ले, तो मैंने एक black color का cone बनाया है, उसको बीच में से मैं cut कर रहे हूँ, cut करने से आप समझे गया होगे, कि मैं इसको fold करके shirt का look दे रहे हूँ, तो shirt का look मैं दे दूँगी, दोनों तरफ से इसको कुछी step से fold करूँगी, and same, मैं इस से थोड़ा सा कम size का, जैसे अगर हम 20 by 20 का ले रहे हैं, तो दूसरा हम 18 by 18 का लेंगे, तो दूसरा cone बनाएंगे, and इस cone को इसके अंदर हम insert कर देंगे, तो ये coat था, अब coat की shirt भी ready हो गई है, अब हम इसमें bowl लगा लेंगे, तो bowl बनाने के लिए मैंने glitter sheet लिया है, circle, glitter sheet से एक circle cut कर लिया है, and इसको मैं कुछ step से fold करके एक bowl बना दूँगी, and बीच में से मैंने इसमें wire से अच्छे से tie कर दिया है, अब मैं दो heart cut करूँगी, एक white and एक red, इसमें मैंने भी wine लिखा है, and मैं इसको एक stick से attach कर दूँगी, तो आब attach करने के बाद मैंने कुछ sticker लगा के, इसको थोड़ा सा और beautiful look दिया है, अब हम इसमें chocolates लगा एड़ करेंगे, and chocolate रखने के बाद हम इसमें flower का एक bunch लगाएंगे, ये भी मैंने flower बनाया है, तो इसकी वीडियो मेरे चैनल पे है, आप वहाँ से जाके इसका short देख सकते है, and ये हमारी cute सी bucket ready है, chocolate bucket ready हो चुकी है, तो ये रहा इसका final look, तो ये रहा हमारा fifth and last card, तो of course मैं यहाँ पर card ही बनाऊँगी, तो इसको बनाने के लिए मैंने एक square paper लिया है, इसमें थोड़े थोड़े छोट़े से hearts बना दिये हैं, अब मैं जो बच्पन में हम लोग TikTok तो वाला game खेलते थे, तो मैंने game लिखा है, तो हम अपने valentine को देने वाले हैं, तो मैंने कुछ lipstick को लगा के, कुछ hearts बनाए हैं, लिप्स्टिक को lips पे लगा के stamp बनाए हैं lips के, इसको cut करके हमने कुछ messages लिखे हैं, messages लिखने के बाद हमने इसको separate कर लिया है, cut कर लिया है, उसको हम कुछ step से fold करेंगे, आप लोग समझी गए होगे देखे, कि मैं एक envelope बनाने वाली हूँ, तो मैं ये envelope बना रही हूँ, इसको fold करके, envelope ready होने के बाद, हमने जो tik-tok-tok वाला game बनाया था, उसको हम envelope के अंदर रख देंगे, और जितने भी हम लोगोंने messages तैयार किये है, lip वाले stickers पर लिख लिख कर, तो वो सारे messages और टिक-tok-tok वाला game, सब हम अपने envelope के अंदर रख देंगे, envelope के अंदर अपने सारे messages रखने के बाद, हम अपने envelope को एक smiley से मैं इसको इसमें एक stamp लगा दूँगी, आगे seal लगा दूँगी, sorry, stamp नहीं seal लगा दूँगी, तो smiley से मैंने seal लगा दिया, and front पे मैं इसमें और एक heart लगाऊंगी, अब मैं एक ribbon से इसको tie कर दूँगी, तो हमारा ये वाला भी card, जो है cute सा card, beautiful सा card, प्यार भरा card ready हो जुगा है, तो इन पाचों में से आप लोग को सबसे ज्यादा प्यारा कौन सा वाला craft लगा, आप लोग मुझे comment section ने बताईएगा, and video पसंद आया तो इसे like करना, चैनल पे नए हो तो जरूर से subscribe करना, अपने दोस्तों के साथ share करना, मत बोला और हाँ अपने valentine से भी share करना, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए बाई!